हेलो दोस्तों, welcome to my channel Jtech Update. दोस्तों आज फिर एक नई वीडियो के साथ हाजिर हुआ हूं आपके सामने। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको बताएंगे कि मात्र आप जो है नौ हज़ार नौ सौ निन्यानबे रुपये देकर मात्र आप hf deluxe बाइक घर ला सकते हैं। और कैसे ला सकते हैं, कौन से लोग ला सकते हैं, ये ऑफ़र किन लोगों के लिए है, इस वीडियो में इसकी हम पूर्ण जानकारी देने वाले हैं दोस्तों। तो जो लोग जैसे कि गवर्नमेंट जॉब करते हैं या आईटीआर फाइल करते हैं या फिर जो है उनकी कोई बड़ी नौकरी है दोस्तों कि जो उनकी आईटीआर फाइल करते हैं, या फिर जो है गवर्नमेंट जॉब करते हैं कि जिनकी सैलरी लगभग पचास हज़ार या चालीस हज़ार से ऊपर है, वो लोग जो है hf deluxe बाइक जो है मात्र नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये देकर बाइक वो घर ला सकते हैं दोस्तों। उनके लिए जो है बहुत ही लाजवाब और बहुत ही बढ़िया मोदी सरकार ने योजना रखी है कि जो लोग गवर्नमेंट जॉब करते हैं तो उनकी जो होती है आईटीआर फाइल लगती है, वो आईटीआर फाइल और जो है या फिर बैंक का स्टेटमेंट देकर आधार कार्ड और पैन कार्ड और चार फोटो देकर वो बाइक दोस्तों मात्र नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे में बाइक घर ला सकते हैं। हाँ, अब ये सवाल उन लोगों के लिए है जो उनके मन में चल रहा है कि क्या मैं अगर गवर्नमेंट जॉब नहीं करता हूँ तो मैं कितने में पाऊँगा या फिर मैं कैसे ले सकता हूँ। उन लोगों के लिए दोस्तों, अगर वो गवर्नमेंट जॉब नहीं करते हैं, नॉर्मल जॉब करते हैं, जिनकी सैलरी आठ हज़ार है, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार या नॉर्मल मतलब प्राइवेट जॉब करते हैं, तो उन लोगों के लिए दोस्तों कम से कम पंद्रह हज़ार रुपये या फिर बीस हज़ार रुपये देकर भी वो बाइक ले सकते हैं। और दोस्तों एक इम्पोर्टेंट बात, जो गवर्नमेंट जॉब करते हैं वो अगर चाहें तो पाँच हज़ार रुपये में भी बाइक पा सकते हैं, तीन हज़ार, चार हज़ार, पाँच हज़ार कुछ भी देकर वो बाइक पा सकते हैं फाइनेंस पर। और जो अगर नहीं करते हैं तो उन लोगों के लिए मैं बता रहा हूँ कि वो लोग पंद्रह से बीस हज़ार रुपये उनको देना पड़ेगा। और जो है वो फाइनेंस पर बाइक तीन हज़ार तैंतीस सौ की किस्त, उनकी छत्तीस किस्त या फिर चौबीस किस्त जो भी चाहेंगे उनकी किस्त ईएमआई बन जाएगी मंथली, जो उनको जो है पे करना पड़ेगा। तो ये ऑफर था hf deluxe का गवर्नमेंट जॉब और नॉन गवर्नमेंट जॉब वालों के लिए दोस्तों, जो मैं समझा कि मैं आपको दूं ये जानकारी आपके लिए बहुत ही बेहतर है। अब दोस्तों बता दें कि फाइनेंस पर बाइक कैसे लिया जाता है। तो फाइनेंस पर आप बाइक लेने के लिए जैसे मान लीजिए कि hf deluxe साठ हज़ार रुपये की है, अब आप अगर किस्त पर लेना है तो आपको आधार कार्ड, बैंक का स्टेटमेंट और जो है पासबुक अगर नहीं है तो पासबुक आपको चलेगा, और पैन कार्ड फोटो, चार फोटो, ये आप अगर देकर वहाँ पर जाते हैं आईडी लेकर, तो उसके बाद आपको जो है वहाँ पर दोस्तों बाइक जो है जैसे साठ हज़ार की है तो आप बीस हज़ार दे रहे हो, चालीस हज़ार बचता है, तो आपका जैसे आठ परसेंट, चौदह परसेंट, पंद्रह परसेंट लगा के मतलब वो फाइनेंस वो जो है ब्याज, तो वहाँ पर लगा के आपको बाइक जो है किस्त ईएमआई पर बना दी जाती है। ये प्रोसेस होता है फाइनेंस पर बाइक लेने का, और इसी तरीके से कंपनी वाले आपको फाइनेंस पर बाइक देते हैं दोस्तों। तो उम्मीद करते हैं जानकारी आपको पसंद आई होगा। अगर इसका भी अगर आपको मन में कोई सवाल चल रहा है, कोई जानकारी आपको चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, उसका मैं आपको रिप्लाई दूंगा। और यहाँ तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, ताकि और लोग भी देखें, उनको भी नॉलेज हो दोस्तों। Thank you.